पहले भारत दुनिया में अपनी उपस्थिति बढ़ाने के मकसद से आगे बढ़ रहा था, लेकिन अब भारत ने इसमें एक बड़ा बदलाव किया है। अब भारत उन देशों को चुनौती देने जा रहा है जो अपनी मोनोपोली के दम पर एकाधिकार किए हुए थे, जिसमें आपको चीन हर जगह देखने को मिलेगा, खास तौर पर अफ्रीकी देशों में, क्योंकि चीन अफ्रीकी देशों की गरीबी का फ़ायदा उठाते हुए उनको कर्ज के जाल में फंसाने में लगा है और वो उनका फ़ायदा नहीं बल्कि अपना फ़ायदा देख रहा है। जबकि भारत का मकसद देश छोटा हो या बड़ा, सबको साथ लेकर चलना है, तभी कुछ बदलाव देखने को मिल सकेंगे। और अब इसी कड़ी में भारत ने अफ्रीकी देश Tanzania में एक बड़ा दाव खेल दिया है, जिसमें चीन को तो झटका लगेगा ही लगेगा, साथ ही साथ साउथ अफ्रीका और जापान भी इसमें जाने वाले हैं। बता दें कि Tanzania में भारतीय मिशन के अंतर्गत भारतीय स्टील मिलों से अफ्रीकी देश को एक्सपोर्ट बढ़ाने की संभावना तलाशी जा रही है। वर्तमान समय की बात करें तो Tanzania के बाजार में चीन, दक्षिण अफ्रीका और जापान का दबदबा है। वहीं union steel ministry Indian products को आगे बढ़ाने पर विचार कर सकती है, जिसकी पहले से ही हाई डिमांड है। वहीं Tanzania को स्टील का एक्सपोर्ट करके भारतीय स्टील मिलें अफ्रीकी महाद्वीप में स्टील की बढ़ती मांग का पूरा फायदा उठा सकती हैं। वहीं Bharat bridges, lock gate towers, door और विंडो, पिलर और कॉलम रॉड्स और एंगल जैसे कुछ सेगमेंट में अग्रणी हैं। वहीं आयरन और नॉन आयरन एलॉय स्टील जैसे अन्य सेगमेंट में पीछे हैं। वहीं इसी कमी को पूरा करने के लिए इस साल के अंत तक भारत का एक व्यापार प्रतिनिधि मंडल Tanzania का दौरा करेगा, जिसमें बायर सेलर की मीटिंग होगी, जो भारत को आयरन और नॉन आयरन एलॉय स्टील जैसे अन्य सेगमेंट में एक मजबूत पकड़ बनाकर देगा। वहीं भारत इस कदम से उन क्षेत्रों में अपना निर्यात बढ़ा सकेगा जहां वर्तमान में वो पिछड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत 2022 में आठ दशमलव चौवालीस प्रतिशत की बाजार हिस्सेदारी के साथ अफ्रीकी राष्ट्र के लिए आयरन और स्टील का चौथा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है। वहीं रेलवे ट्रैक्स और अन्य सामग्री का निर्यात एक ऐसी श्रेणी है जिसमें भारत ने कुछ हद तक बढ़ोतरी हासिल की है। कुल मिलाकर Tanzania और अन्य अफ्रीकी देशों में अपने निर्यात गतिविधि का विस्तार करके भारतीय स्टील मिलों का लक्ष्य उनकी वैश्विक प्रतिस्पर्धा को बढ़ाना और इंटरनेशनल स्टील इंडस्ट्री में एक बड़ा बाजार हासिल करना है।